आप देख रहे हैं हमारी कवरेज जो कि विस्तृत तरीके से हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का रोड शो जो वाराणसी में है, अपने आप में ऐसा लगता है जैसे कि महिलाओं में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर जबरदस्त क्रेज है। ये तस्वीरें देखिए, मोदी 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 का ये नारा जिस तरह से महिलाओं के द्वारा गूंज रहा है वाराणसी की सड़कों पर, ये अपने आप में प्रदर्शित करता है कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितने बड़े पैमाने पर बहुत बड़े तरीके से लोकप्रिय हैं। तो आपने देखा किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर एक जबरदस्त उन्माद लोगों में दिखाई दे रहा है। रवि इस वक्त मौजूद हैं बी एच यू गेट पर। रवि, ये बताइए, प्रधानमंत्री के लिए ये जो उन्माद है लोगों में, ये क्यों है इतना? आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की शख्सियत क्या है जो लोग इतने ज्यादा प्रभावित होते दिखाई देते हैं?
देखिए अजय जी, सुबह से लगातार गर्मी इतनी ज़्यादा थी, बावजूद इसके सुबह सात बजे से लेकर अब तक सिर्फ प्रधानमंत्री की एक झलक पाने के लिए जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो लगातार यहां पर मौजूद हैं। कुछ कार्यकर्ता और जो समर्थक हैं वो हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सुबह से आप लोग यहां पर हैं सिर्फ प्रधानमंत्री को देखने के लिए, आखिर इतना पसंद क्यों करते हैं आप लोग?
वो सबसे सबसे दिग्गज नेता है। उनके तरह आज आज के समय में कोई नेता है ही नहीं, उनके टक्कर में कोई नेता नहीं है। और वो जितना काम करते हैं कोई नेता कर ही नहीं सकता है। सिर्फ वही एक नेता है जो मतलब इस देश को आगे लेके जा सकते हैं।
क्या माहौल है?
बनारस में मोदी मैं है, पूरा बनारस जो है मोदी को भारी मतों से विजय बनाने वाले हैं, इस पर कोई शक नहीं है। बच्चा बच्चा से लेके बूढ़े बूढ़े तक और मातृशक्ति तक।
उनके चक्कर में जो भी आएगा साफ हो जाएगा,
और बता देना चाहता हूँ, पूरा ये ये जो लहर है यार, यहाँ से जो लहर उत्पन्न हो रहा है, इस लहर में पूरा धाराशाही हो जाएगा। जितने भी ये गठबंधन किए हुए हैं जाति के नाम पे, वो गठबंधन नहीं टिकने वाले। और बता देना चाहता हूँ, जो बार बार
कब तक इंतजार और करेंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री अभी
कोई दिक्कत नहीं। हम रात भर इंतजार करने तैयार हैं, हम रात भर तैयार हैं इंतजार करने के लिए।
कोई दिक्कत नहीं है। प्रधानमंत्री जी जिस तरह से कार्य करते हैं बीस घंटा, उनके लिए हम पाँच घंटा समर्पित कर सकते हैं अपना। और प्रधानमंत्री जी जिस तरह से अपने कर्मठता से लगे हुए हैं देश में पाँच सौ पैंतालीस सीटों में।
अच्छा ये बताइए, बीजेपी को रोकने के लिए यूपी में महागठबंधन हुआ, आप लोगों को लगता है असर होगा?
वो भी अभी आपके सामने प्रदर्शित करते हैं। रवि,
आज हम मोदी जी को देखने तो यहाँ आए हैं और उससे बड़ा उद्देश्य हमारा यहाँ आने का ये है कि हम लोगों को प्रेरित और प्रोत्साहित करना चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान देकर मोदी जी को फिर से विजयी बनाए, क्योंकि हमेशा जीत सच्चाई की हुई है और अच्छाई की हुई है और हम फिर चाहते हैं फिर से सच्चाई जीते और मोदी जी फिर से आए।
बहत्तर साल बाद ऐसा कोई नेता आया है जिसके लिए हम सब लोग, पूरा मारवाड़ी समाज, पूरा देश, यानी कि पूरा विश्व एकजुट है। हर हर मोदी, नमो नमो।
महिलाओं को आज तक कभी भी पॉलिटिक्स में जाने की इजाज़त नहीं मिली है, पर आज हमारे घर वालों ने खुद ही कहा कि नहीं तुम जाओ, हम सब चाहते हैं कि तुम सब जाओ। ये सब कुछ मोदी की ही वजह से संभव है। मोदी है तो सब कुछ है। हर बार मोदी सरकार, हर बार मोदी सरकार।
तो लोगों में कितना उत्साह है वो तस्वीरें साफ तौर से सामने भी आ रही हैं। महिलाएं भी कितनी उत्साहित हैं। पीएम मोदी की एक झलक पाने के लिए यहाँ पर सुबह से इंतजार किया जा रहा है। पीएम मोदी पहले भी वाराणसी कई बार पहुंचे हैं और वहां की मशहूर गंगा आरती में भी वो पहले भी कई बार शरीक हो चुके हैं।
तो गंगा प्रतिनिधि सभा के मेंबर्स और पुरोहित से खास बातचीत की हमारे संवाददाता धीरेन्द्र पुंडीर ने। वो तस्वीरें भी आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन अभी ये दो तस्वीर दिखा रहे हैं जहां से इस मेगा रोड शो की शुरुआत होनी है।
बनारस में आज फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। जब प्रधानमंत्री पहली बार बनारस आए थे उस वक्त बनारस में किस तरह का उत्साह था और आज किस तरह का उत्साह है, ये आपको सड़कों से दिखा होगा। अच्छा, आप यहाँ उनकी आरती में शामिल होंगे, आप आरती कराएंगे, किस तरह से क्या क्या होता है आप जब आरती कराते हैं किस तरह से?
जैसे जिस प्रकार प्रतिदिन माँ गंगा की महाआरती होती है उसी प्रकार आज भी होगी, लेकिन विशेष आज ये रहेगा कि हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री यहाँ पे आ रहे हैं, तो आज उनके हाथों द्वारा माँ गंगा का पूजन, संकल्प पूजन वगैरह होगा, माँ गंगा का आशीर्वाद उनको दिया जाएगा। फिर महाआरती हम लोग जिस प्रकार प्रतिदिन करते हैं उसी प्रकार दीप के साथ, कपूर के साथ, लोहवान के साथ, मोरपंख चंवर के साथ और माँ गंगा का भव्य आरती करेंगे, जो अपने नेत्रों से मोदी जी देखेंगे और माँ गंगा का साक्षात कृपा उनके ऊपर रहेगा। और हम लोग यही चाहेंगे कि दोबारा प्रधानमंत्री बन करके वो फिर पुनः हमारे गंगा आरती में शामिल हों।
आप लोगों ने मान लिया वही गंगा के यहाँ बेटे हैं, इस तरह से लगता है आपका रिश्ता इस तरह का बन गया गंगा।
जी जी, जरूर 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 जरूर।
अच्छा, कितना कितने दिए जलते हैं, कुछ इस तरह की संख्या होती है निश्चित होता है?
देखिए, आज तो हमारे यहाँ पाँच हज़ार दिए जलाने का हम ऐसे हम लोगों के मीटिंग में हुआ है कि पाँच हज़ार दीपक यहाँ पे जलाए जाएंगे। लेकिन हम लोग जो सात महाआरती करते हैं तो महाआरती का जो दीपक के बत्ती की संख्या होती है वो चौवन चौवन बत्ती होती है एक आरती में। तो सात महाआरती होगी तो सातों में चौवन चौवन बत्ती की महाआरती होगी।
मोदी यहां से जीतेंगे और दोबारा से देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। हिंदी हार्टलैंड की इस लड़ाई को मोदी यहां से पिछली बार जब चुनाव लड़े थे तो पूरी तरह से जीता था, इस बार भी वही करिश्मा दोहराने की उम्मीद बीजेपी कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट हरीश के साथ धीरेन्द्र पुंडीर, न्यूज नेशन, बनारस।
तो पीएम मोदी के स्वागत के लिए किस तरह से वहां पर लोग पलक पावड़े बिछाकर बैठे हुए, ये हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। बड़ी तादाद में लोग पहुंचे और एंथम भी बज रहा है। मैं भी चौकीदार जो एंथम लॉन्च किया गया था बीजेपी की तरफ से, वो अब हर गली चौराहे पर बज रहा है। राजेश बादल जी।
देखिए, कई बार ये जैसे कि हम लोग अभी बात कर रहे थे कि नरेंद्र मोदी में ये बात तो है कि वो संप्रेषण कला में माहिर हैं और कई बार उन पर जो आरोप लगते हैं उस आरोप को वो इस तरह से रिप्रोड्यूस करते हैं कि वो उनकी ताकत या वो उनका हथियार बन जाता है। तो चौकीदार के मामले में भी हमने ये देखा है और इसके अलावा भी कई बार समय समय पर जो उनके साथ इस तरह की चीज़ें हुई हैं उन्होंने उसको अपना अपनी ढाल बना लिया है। दूसरी बात, अब बनारस की बात जो हम कर रहे हैं, चूँकि अब ये रोड शो अब चुनाव में बहुत ज़्यादा वक्त रहा नहीं है, चार चरणों में और भी जगह जाना होगा, तो बनारस के लोगों के उत्साह की एक कारण का एक कारण ये भी है कि अब मेरा ख्याल है कि चुनाव के पहले कोई दूसरा रोड शो अब नहीं होगा कोई रैली या सभा भी शायद ही हो।
जी,
तो ऐसी सूरत में जो ये रोड शो है इस बात का प्रतीक है कि प्रधानमंत्री आसपास के इलाके के लोग आए हैं, वहाँ पे
जी
जी
जाएंगे तो संख्या है। लेकिन अब ये संख्या वोट में कितनी तब्दील होती है ये एक सवाल है।
चलिए, धीरेन्द्र भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमारे साथ रविकांत भी जुड़े हुए हैं वाराणसी से। धीरेन्द्र, सात पैंसठ से ज्यादा रोड शो अभी तक प्रधानमंत्री कर चुके हैं, लेकिन इस वाले रोड शो में ऐसा क्या खास है? ये कह सकते हैं ये पैंसठ से ज्यादा एक अलग मैसेज देने की कोशिश है। ना सिर्फ काशी में हो रहा है, इसका इंपैक्ट सब जगह पर होना है, क्योंकि एन डी ए, पूरी कैबिनेट, सब लोग यहां पर मौजूद हैं।
देखिए, इस पूरे रोड शो के जरिए प्रधानमंत्री अपनी अविजित छवि वाल जो एक मैसेज है वो कन्वे करना चाहते हैं, क्योंकि बाकी तमाम जगह जहां भी रोड शो हुए हैं उनमें प्रधानमंत्री मोदी की अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं है, ये एक अपना टर्फ है और ये बहुत सारे मैसेज क्लियर करता है। अगर हम लोग ये देखने की कोशिश करें कि पूर्वांचल में इस बार गठबंधन, जो महागठबंधन बनाया गया, उसकी तरफ से जो जातीय समीकरण और उसके साथ साथ मुस्लिम वोटों को जिस तरह जोड़कर अपने आप को अजेय दिखाने की कोशिश की, और लगातार अगर हम देखते थे कि वो एक मैसेज कन्वे किया जाता था कि जो जातियों का गणित है और जो मुस्लिम्स के वोट मिलने के साथ साथ आपको सेंट्रल यूपी या यूपी का ये हिस्सा जो वेस्टर्न यूपी को छोड़ के आगे की तरफ बढ़ता है उसमें बीजेपी कहीं कमजोर पड़ेगी। इस बात को भांपते हुए अगर आप देखेंगे तीन फेज के जस्ट बाद इसमें एक रोड शो बाकायदा प्लान किया गया है और ये रोड शो इस तरह से इस भव्यता के साथ प्लान किया गया है कि इसका मैसेज कन्वे किया जाए। पूरी तरह से एक जगह से लड़ना, और इसमें कई बार कहा जाता है कि आप कई बार रणनीति जब बनाते हैं तो ये सब चीजें ख्याल रखते हैं कि उसके मैसेज का जो अगर रिएक्शंस हो या रिपरकशन हो वो क्या हो सकता है।
जी
सोनिया।
जी बिल्कुल धीरेन्द्र, और इंतजार किया जा रहा है कि जिस तरह से यहाँ पर बड़ी संख्या में एक तरह से जो पार्टी कार्यकर्ता एकजुट हुए हैं, यहाँ से शक्ति प्रदर्शन की तैयारी की जा रही है। पूरा एन डी ए यहाँ पर नजर आएगा। रविकांत हमारे सहयोगी हमारे साथ में जुड़े हैं, बी एच यू से हमारे साथ में है। रविकांत, यही वो जगह है जहां से शुरुआत की जाएगी इस पूरे रोड शो की। क्या कुछ वहां पे हलचल अभी आपको नजर आ रही है? कितना समय ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा है कि कब तक पीएम मोदी यहां पर पहुंचेंगे और तब क्या तस्वीर होगी?
नैना, इस वक्त आपको रोकना चाहूंगा नैना इस वक्त आपको रोकना चाहूंगा और हलचल देखिए, यहां पर संकेत मिला है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बस कुछ ही लम्हों में यहां पर पहुंचने वाले हैं। जो गाड़ियों का मूवमेंट है और जो सिक्योरिटी का अरेंजमेंट है वो ये बताता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ ही लम्हों में यहां पर पहुंचने वाले हैं। देखिए किस तरीके से जितने कार्यकर्ता हैं और भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं वो पीएम का इंतजार कर रहे हैं उनके आने का। और यहाँ की अगर तस्वीर की बात करें तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जितने भी सिक्योरिटी के जवान हैं वो घेरा बनाए हुए हैं ताकि यहाँ पर बीच में कोई भी कार्यकर्ता या कोई भी व्यक्ति न जा सके।
जी बिल्कुल, यानी कि ये हलचल भी अब देखी जा रही है और हलचल किस तरह की है यहाँ पर हम ये समझ सकते हैं। जो सुरक्षा बल है वो उस इलाके में और भी ज्यादा अब अलर्ट होता हुआ नजर आ रहा है। तस्वीरें वार्निंग कार को भी आपने अभी कुछ देर पहले देखा था, यानी कि हम ये कहें कि अब बहुत ज्यादा वक्त नहीं है जब पीएम मोदी का काफिला यहां पर पहुंचेगा, क्योंकि वहां पर अब हलचल शुरू हो चुकी है। और उस हलचल की तस्वीर, बी एच यू की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। लंका ये वही जगह है जहां पर जहां से रोड शो की शुरुआत होगी और माना जा रहा है कि अब से कुछ ही वो क्षण होंगे जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला यहां पर पहुंचेगा, क्योंकि वो हलचल सुरक्षा बल अपनी पोजीशंस लेते हुए नजर आ रहे हैं। बड़ी संख्या में यहां पर लोग मौजूद हैं और ऐसे में उत्साहित भीड़ को कंट्रोल करना भी अपने आप में बहुत ज्यादा खास है और बहुत चुनौती भी होगा। लेकिन यही वजह है कि जिस तरह से बड़ी संख्या में सुरक्षा बल तैनात हैं, अब वो अपनी अपनी पोजीशंस में आ रहे हैं। कुछ देर पहले आपने वार्निंग कार भी देखी थी और अब नेताओं के भी यहाँ पर आने की जो तस्वीर है वो शुरू हो चुकी है।
और योगी आदित्यनाथ को आप देख पा रहे हैं, यानी कि सात किलोमीटर लंबा ये रोड शो बस शुरू होने वाला है।
योगी आदित्यनाथ जी।
जैसे अभी पोजीशंस लिए यहाँ पर कमांडो ने, उसके बाद Uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और पूरी कैबिनेट यहाँ पर मौजूद है, आप देख पाएंगे। मतलब थोड़ा सा और इंतजार करना होगा, आप किसी भी पल यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी देख पाएंगे। तस्वीरें सबसे पहले न्यूज़ नेशन आपको दिखा रहा है, बी एच यू के गेट से ये तस्वीरें हैं और हमारे संवाददाता रविकांत वहां से लगातार इन तस्वीरों को दिखा भी रहे हैं और बता भी रहे हैं।
और रविकांत हमारे साथ बने हुए हैं। रविकांत, चलिए मेरे वरिष्ठ सहयोगी अजय जी भी बने हुए हैं। अजय जी, ये तस्वीरें आना शुरू हो गई है अब बी एच यू के गेट से और अब एक एक करके योगी आदित्यनाथ पहुंच गए हैं, कैबिनेट के दूसरे मंत्री भी पहुंच रहे हैं, एन डी ए के भी चेहरे बस दिखने ही वाले हैं यहाँ पर।
बिल्कुल, जैसा कि आप देख रहे हैं तमाम तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ साथ जे पी नड्डा और तमाम वरिष्ठ कैबिनेट मंत्री भी मौके पर पहुंच चुके हैं। अब से कुछ ही क्षणों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी यहां पर पहुंचेंगे। इसके साथ साथ हम आपको यहां की तस्वीरें भी दिखाना चाहते हैं दशाश्वमेध घाट की। आप देखिए यहां पर भी जबरदस्त तैयारियां चल रही हैं। अगर आप अभी इन तस्वीरों को देख सकें, ये तस्वीरें अभी आप देखिए, नाव पर बड़े पैमाने पर केसरिया रंग, उसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के झंडे यहां पर मौजूद हैं। और उसके साथ साथ ये तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से धीरे धीरे दशाश्वमेध घाट की तस्वीर बदलती चली जा रही है, ये भी हम आपको दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें अपने आप में बयां करती हैं कि कैसे तैयारियां पूरी हैं और प्रधानमंत्री की यात्रा के साथ ही ये तस्वीरें भी बयां करेंगी।
वो नज़ारा बहुत भव्य होगा, हम जरूर कह सकते हैं। लेकिन बी एच यू यानी कि वो जगह जहां पर अब से कुछ देर के बाद में रोड शो शुरू होने वाला है, वहां पर हलचल बढ़ चुकी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंच चुके हैं। रविकांत हमारे सहयोगी वहां से मौजूद हैं। रविकांत, हलचल जिस तरह की नजर आ रही है, कहा जा सकता है बहुत ज्यादा इंतजार नहीं करना होगा।
नैना, बस कुछ लम्हों का इंतजार है क्योंकि अब से कुछ ही देर पहले यू पी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचे हैं, उनके साथ प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र नाथ पांडे पहुंचे हैं। और ये गाड़ियों का काफिला देखिए आप, एक एक करके जो गाड़ियां आ रही है और वो तस्वीर देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर पहुंच चुके हैं। तस्वीरों में देखिए एस पी जी के जो जवान हैं वो गाड़ी के चारों तरफ हैं। तो सीधी तस्वीरें यहां से बी एच यू गेट के सामने से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला यहां पर पहुंच चुका है। अब से कुछ ही देर बाद प्रधानमंत्री यहां से ऊंचे नीचे उतरेंगे और जो पंडित मदन मोहन मालवीय की प्रतिमा आपको दिखाई दे रही है वहां पर जाकर माल्यार्पण करेंगे। तो इंतजार जो यहां पर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और समर्थक कर रहे थे वो पूरा हो गया है और प्रधानमंत्री का काफिला यहां पर पहुंच चुका है। और तस्वीरों में देखिए ये उत्साह और ये उमंग दिखाता है कि प्रधानमंत्री इन लोगों के बीच में पहुंच चुके हैं और धीरे धीरे प्रधानमंत्री यहां से उस मंच की तरफ आगे बढ़ रहे हैं जहां पर पंडित मदन मोहन मालवीय की प्रतिमा पर उन्हें माल्यार्पण करना है। यू पी के मुख्यमंत्री और भारत सरकार के कई कैबिनेट मंत्री इस वक्त यहां पर मौजूद हैं और चारों तरफ कार्यकर्ताओं का हुजूम। जहां ये तस्वीरें देखिए, सीधी तस्वीरें आपके सामने हैं, प्रधानमंत्री सीधे मंच के ऊपर और जो अनिल जैन हैं वो उनके साथ में है। प्रधानमंत्री को देखने के लिए हर तरफ निगाहें कार्यकर्ताओं की उनके ऊपर थी, अब वो पहुंच चुके हैं और यहां पर माल्यार्पण करते हुए, और ये वो लम्हा है जिसका इंतजार बी जे पी के कार्यकर्ता कर रहे थे। और यहां पर प्रधानमंत्री ने माल्यार्पण किया है और इसके बाद वो यहाँ पर जो एक वाहन लाया गया है उस पर सवार होंगे नैना, और उसके बाद प्रधानमंत्री का रो, जो रोड शो का काफिला है वो आगे बढ़ने वाला है। पीछे देखिए, दूसरी तस्वीर देखिए किस तरीके से यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, महेंद्र नाथ पांडे और यहाँ पर जितने समर्थक हैं उनका अभिवादन स्वीकार करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीधा कनेक्ट, जनता को ये बताते हुए कि वो उनके साथ हैं, जनता का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झुककर बनारस की जनता को नमन कर रहे हैं, बनारस की जनता के बीच में हैं। तो बनारस की जनता के लिए, बीजेपी के कार्यकर्ताओं के लिए ये अपने आप में ये एक अद्भुत दृश्य है जो देखने को मिल रहा है। तो प्रधानमंत्री हर तरफ घूम घूम कर जो लोग हैं उनका अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं और जहां तक आपकी निगाह जाएगी सड़कें पूरी तरीके से खचाखच भरी हुई हैं, लोग छतों के ऊपर हैं, घरों के ऊपर हैं और प्रधानमंत्री अपना अभिवादन स्वीकार करेंगे और पंडित मदन मोहन मालवीय को प्रणाम करने के बाद यहां से मंच से वो अब धीरे धीरे नैना नीचे उतर रहे हैं और उनको रिसीव करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और तमाम लोग हैं जो प्रधानमंत्री के सामने फूल लेकर गए हैं और प्रधानमंत्री मदन मोहन मालवीय की प्रतिमा पर फूल चढ़ाते हुए और हर तरफ कार्यकर्ता उनको देखने के लिए उत्साहित हैं। आप छतों पर देखिए, जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, जो आम पब्लिक हैं, वो मौजूद हैं पीएम को देखने के लिए। तो प्रधानमंत्री अब धीरे धीरे यहां से नीचे उतर रहे हैं और जनता से जिस तरीके से वो कनेक्ट करते हैं और जनता से बातचीत करने का जो तरीका है, हाथ हिलाकर उनका अभिवादन स्वीकार करने के बाद जो पीछे आपको एक व्हीकल दिखाई दे रहा है, वाहन दिखाई दे रहा है, उस पर वो सवार होंगे और एस पी जी के जो तमाम जवान हैं वो सिक्योरिटी घेरे में प्रधानमंत्री को लिए हुए हैं। इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय पदाधिकारी, कैबिनेट मंत्री और यूपी सरकार के कई बड़े मंत्री इस रोड शो में हिस्सा बनने वाले हैं। तो प्रधानमंत्री का काफिला अब यहां से धीरे धीरे आगे बढ़ेगा और ये अस्सी घाट होते हुए दशाश्वमेध घाट पहुंचेगा। लगभग छह से सात किलोमीटर का distance prime minister Narendra Modi तय करेंगे और इस दौरान सड़क के दोनों तरफ भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो मौजूद हैं और यहां पर सिक्योरिटी पर्सनल्स के लिए ये देखिए प्रधानमंत्री की तस्वीरें आपके सामने, वो किस तरीके से दोनों तरफ जो जनता मौजूद है उसका अभिवादन स्वीकार करते हुए और हाथ हिलाते हुए प्रधानमंत्री का जो शो है, रोड शो है, अब वो यहां से बी एच यू गेट से प्रारंभ हो गया है। छह से सात किलोमीटर की दूरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तय करेंगे और सड़क के दोनों तरफ जहां तक आपकी नजर जाएगी प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, आम पब्लिक हैं, वो मौजूद हैं। तो लगभग एक से दो घंटे का वक्त लगेगा दशाश्वमेध घाट तक पहुंचने में, क्योंकि पूरी सड़क जो है वो खचाखच भरी हुई है और ऐसे में सिक्योरिटी पर्सन्स के लिए बहुत आसान नहीं है क्राउड को मैनेज करना।
वाकई रविकांत, ये तस्वीरें जो आप दिखा रहे हैं बहुत ही अच्छे से डिस्क्राइब कर रहे हैं। हम देख पा रहे हैं वहां पर जितनी भी छतें हैं वहां पर भी लोगों का हुजूम बड़ी तादाद में है। छत से भी लोग प्रधानमंत्री की तस्वीर कैद करने की कोशिश कर रहे हैं।
नावेद, सुन पा रहे हैं?
जी सुन पा रहे हैं रविकांत?
जो इस वक्त मैं तस्वीरें देख पा रहा हूं नावेद, प्रधानमंत्री का काफिला जो है वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है और प्रधानमंत्री की गाड़ी के बेहद करीब जो लोग हैं, कार्यकर्ता हैं, वो मौजूद हैं। तो इतने करीब से प्रधानमंत्री को देखने का जो उत्साह होता है वो अपने आप में एक अलग होता है। इसलिए प्रधानमंत्री को बेहद करीब से देख रहे हैं वो सारे लोग जो अलग अलग राज्यों से आए हैं और प्रधानमंत्री का जो कनेक्ट है वो सीधे आई टू आई कॉन्टैक्ट हो रहा है। प्रधानमंत्री भी लोगों का उसी तरीके से अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं। तो एक गजब का उत्साह बीजेपी के कार्यकर्ताओं में, आम पब्लिक में, बनारस की जनता में भी देखने को मिल रहा है। और बी एच यू गेट से जो प्रधानमंत्री का काफिला है वो निकल पड़ा है और धीरे धीरे ये अस्सी घाट होते हुए दशाश्वमेध घाट पहुंचेगा, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को गंगा आरती में हिस्सा लेना है। और उसके बाद एक और कार्यक्रम है प्रधानमंत्री का, जहां वो बनारस के जो प्रबुद्ध वर्ग के लोग हैं उनसे वो मुलाकात करेंगे और अगले दिन प्रधानमंत्री का यहां से नामांकन होना है। तो सुबह से ही जो आम पब्लिक हैं, बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंतजार कर रहे थे।
जी
आखिरकार वो इंतजार की घड़ी समाप्त हो गई। प्रधानमंत्री को अपने बीच में पाकर जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, जो आम पब्लिक है, वो खुश नजर आ रही है और धीरे धीरे जो पीएम का काफिला है वो आगे बढ़ रहा है।
चलिए रविकांत, तो रविकांत बता रहे थे किस तरीके से तस्वीरें आगे बढ़ रही थी और अब उन्होंने एक एक चीज आगे बढ़ाई है। बी एच यू गेट से रोड शो शुरू हो गया है, तस्वीरें आगे बढ़ रही हैं।
तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये वाराणसी है और यहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का रोड शो शुरू हो चुका है। चारों तरफ आपको लोग ही लोग नजर आ रहे हैं और ना सिर्फ ये सड़क की तस्वीर है बल्कि आप तस्वीरों में अगर देखेंगे तो आसपास के जितने मकान हैं, जितने घर हैं, वहां छत पर भी लोग आपको नजर आ रहे हैं। चारों तरफ ये बी एच यू का गेट है जहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला निकल रहा है और यहां से सात किलोमीटर का सफर रोड शो के जरिए वो तय करेंगे। उसके बाद वो दशाश्वमेध घाट घाट पहुंचेंगे। लेकिन उससे पहले देखिए किस तरीके का जुनून दिखाई दे रहा है। और बीजेपी की तरफ से तो दावा यह किया जा रहा है कि पांच लाख लोग इस रोड शो के दौरान इस काफिले में शामिल होंगे, इस काफिले के आसपास होंगे, दोनों तरफ चारों तरफ नजर आएंगे आपको। देखिए काफिले में आपको गाड़ियों की लंबी कतार नजर आएगी, आसपास लोग आपको नजर आ रहे हैं और ये बी एच यू का गेट जहां से ये काफिला अब आगे निकल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गाड़ी में सवार हैं और यहीं से लोगों को संबोधित करते हुए, उन्हें हाथ हिलाकर उनका अभिवादन स्वीकार करते हुए वो आगे बढ़ रहे हैं। ये देखिए किस तरीके से बीजेपी की पूरी तैयारी है और हम आपको बता दें कि ये तस्वीर वाराणसी की ठीक एक साल पहले भी आपको देखने को मिली थी, लेकिन अब इंतजार किया जा रहा था कि क्या एक बार फिर से अब जब नरेंद्र मोदी पहुंचेंगे वाराणसी तो ठीक उसी तरीके की तस्वीर नजर आएगी। तो ये देखिए, ये नई तस्वीर है, ये दो हज़ार चौदह की तस्वीर नहीं है, ये आज की तस्वीर है। एक बार फिर से बीजेपी ने यहां पर किस तरीके से रोड शो को इवेंट में तब्दील किया जाता है वो पूरा करके बीजेपी ने दिखा दिया है, क्योंकि इतना बड़ा आयोजन, इतनी बड़ी तैयारी और सात किलोमीटर तक और जिन रास्तों से होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को गुजरना है, हम आपको बता दें कि वो रास्ते बहुत चौड़े नहीं हैं, छोटी सड़कें हैं और उन सड़कों से होकर ही प्रधानमंत्री का काफिला गुजरेगा और वहां से होते हुए वो पहुंचेंगे दशाश्वमेध घाट पर। वहां प्रधानमंत्री का भी कार्यक्रम रखा गया है, वहां पर आरती में शरीक होंगे। लेकिन आपको बता दें कि किस तरीके से बीजेपी ने इस पूरी तैयारी को आगे बढ़ाया और अब ये काफिला जो अब आप देख रहे हैं, लगभग दो घंटे तक ये तस्वीर आपको दिखाई देगी।
चलिए, तो ये पल पल की तस्वीर हम आप तक पहुंचा रहे हैं। हमारे साथ बीजेपी की तरफ से नवीन कुमार, बीजेपी के प्रवक्ता भी जुड़े हुए हैं। ये
नहीं नहीं बीजेपी
बीजेपी के बीजेपी के नवीन कुमार हमारे साथ जुड़े हैं। नवीन जी, ये तस्वीरें आज, हालांकि प्रधानमंत्री दरभंगा और बांदा में रैली करने के बाद वाराणसी पहुंचे हैं, लेकिन यहाँ पर जो लोगों की भीड़ है उसे देखकर लग रहा है थकान सारी उतर गई उनकी।
<laughs> सही कहा आपने। वैसे एक बड़ा इत्तेफाक है कि मैं आज आपके शो पे हूँ और जिस दिन नरेंद्र भाई मोदी ने गुजरात में पहला रोड शो किया या फिर दो हज़ार चौदह में जब किया, तो ये तीनों समय में जब रोड शो हुआ बड़े महत्वपूर्ण विशेष दिनों पर, उस दिन मैं आपके साथ ही था। और उस दिनों में जब जब हुआ तब तक विजयश्री और बढ़ती ही चली गई है। तो मुझे लगता है कि आज भी इस जो अनंत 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 असंख्य लोग हैं उनके हजूम को देख करके मैं दावे से कह सकता हूं कि Uttar pradesh में इस बार हम तिहत्तर से भी ज़्यादा सीटें पाने वाले हैं और पूरे देश भर में पहले से हम ज़्यादा यानी साढ़े तीन सौ से भी ज़्यादा सीटें पाने वाले हैं, क्योंकि देश की जनता ने तय कर लिया है कि वो अपना वोट प्रधानमंत्री चुनने के लिए दे रही है, किसी और व्यक्ति को चुनने के लिए नहीं दे रही है। और जब देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी के सामने देखा जाता है तो सबको जोड़ने के बाद भी एक व्यक्ति नहीं बन पा रहा है। तो इसलिए मैं ये मानता हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगर सही मायने में देखा जाए थकान, गरीबों की जब सेवा करते हैं, गरीबों के हजारों करोड़ों देशवासियों के बीच में होते हैं, उनके स्नेह और प्यार से ही मिट जाती है, तो उनकी थकान खत्म हो गई। और उनका जब तक कि इस देश के अंदर हर व्यक्ति के सर पर छत ना हो, हर हाथ को काम ना हो, हर इस देश की सारी सीमाएं सुरक्षित ना हो और भारत विश्वगुरु ना बने, तब तक जो है नरेंद्र भाई मोदी इस सेवा करते रहेंगे, लगातार देश को अग्रसर बढ़ाते रहेंगे। मैं दावे से कह सकता हूं कि आज का ये जो दृश्य मैं इस समय देख रहा हूं, ये दृश्य इस बात का परिचायक है और ये इस बात का द्योतक है कि भारतीय जनता पार्टी एन डी ए के साथ मिलकर के बहुत मजबूत सरकार बनाने वाली है और देश को बहुत मजबूती से विकास की दिशा में, राष्ट्रीय सुरक्षा की दिशा में, राष्ट्रवाद को लेकर के आगे बढ़ने वाली है।
चलिए नवीन जी बने रहिए हमारे साथ, मेरे वरिष्ठ सहयोगी अजय जी भी बने हुए हैं। अजय जी दशाश्वमेध घाट पर हैं जहां पर ये काफिला अब से कुछ देर बाद पहुंचेगा, लेकिन ये काफिला जो सात किलोमीटर का है दो घंटे से ज्यादा वक्त लेगा। अजय जी, भारी भीड़ है और प्रधानमंत्री दो दो रैलियां करने के बाद काशी पहुंचे हैं, लेकिन लोगों की भीड़ बहुत है, उत्साह बहुत है और ये उत्साह प्रधानमंत्री के चेहरे पर भी दिखाई दे रहा है।
इसमें कोई शक नहीं नावेद कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस तरह से लोगों से मुखातिब हो रहे हैं, ये प्रदर्शित करता है कि उनका आत्मविश्वास कितना बढ़ रहा है, खास करके इस जन समर्थन को देखते हुए। सबसे बड़ी बात है, आपने देखा कि जब वो माल्यार्पण कर रहे थे मदन मोहन मालवीय की प्रतिमा का, उस वक्त जो उनका अंदाज था लोगों का नमन करने का, वो अपने आप में वहां खड़े हर लोगों का दिल बस यूं ही जीत कर ले जाएगा। यही तो सबसे बड़ी चीज है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। जब वो लोगों के बीच में होते हैं तो उनका जनसंपर्क इतना जबरदस्त होता है, लोगों के बीच उनकी पहुंच इतनी कारगर और बहुत ठोस होती है कि आप उनके ऊपर मंत्रमुग्ध हुए बिना रह ही नहीं सकते हैं। आप जरा उनके पहनावे को देखिए, केसरिया रंग का कुर्ता और एक तरह से एक ऐसा अंगोछा जो आमतौर पर बनारस में हर व्यक्ति अपने गले में डालकर घूमता है, आज उनके गले में दिखाई दे रहा है।
जी
स्पष्ट है कि आज वाराणसी ही नहीं बल्कि पूरे पूर्वांचल में मौजूद हर व्यक्ति उन्हें अपने बीच का एक व्यक्ति मानेगा। और यही बात है कि आप किस तरह से लोगों के बीच अपने आप को रख पाते हैं, दूसरों को ये जतला पाते हैं कि आप उनके बीच के हैं, आप में और उनमें शासक और प्रजा का कोई भेद नहीं है। और ये सबसे बड़ी यू एस पी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि आज की इस रैली का बहुत बड़ा प्रभाव आपको Uttar pradesh में, खास करके पूर्वी Uttar pradesh में बड़े पैमाने पर दिखाई देगा, जहां उनचालीस सीटों पर मतदान अभी होने बाकी हैं। याद रखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जानते हैं एक बार झुककर जनता के सामने नमन करने का मतलब है पांच लाख वोट।
जी
तो ये ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, इस बात को समझना पड़ेगा हम सबको।
बिल्कुल। और कांग्रेस की ओर से सुरेंद्र राजपूत भी हमारे साथ में हैं। सुरेंद्र जी, इतना बड़ा अगर जन सैलाब पीएम मोदी के इस पूरे रोड शो में उमड़ा है, क्या कहते हैं, चिंता नहीं बढ़ती? क्योंकि जिस तरह से पहले माना जा रहा था प्रियंका गांधी को चुनाव में यहाँ पर उनके सामने उतारा जाएगा, उन तमाम अटकलों को पीछे रख दिया गया। अब इस पर भी बीजेपी सवाल तो खड़े कर ही रही है। कहा जा रहा है कि जितनी सीटें वो भी इस बार हाथ से खो बैठेगी कांग्रेस।
देखिए, पहली चीज तो आपके चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद, जिस तरीके से आप लोग चाटुकारिता कर रहे हैं इस समय नरेंद्र मोदी जी की। कांग्रेस को आपने पूरे आधे घंटे से आइडिया
सुरेंद्र जी, सवाल पूछने पर इतनी नाराजगी क्यों हो जाती है?
लिया, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं इसका जवाब दूं तो क्या दूं आपको।
सवाल यही है।
आप लोग सिर्फ और सिर्फ इस समय क्या कर, जी जी नहीं नहीं, समाज सवाल पूछने पर नाराजगी नहीं है मेरी, मैं तो आपको जवाब पूरा दूंगा, लेकिन मेरी सवाल पूछने पर नाराजगी नहीं।
सुरेंद्र जी, आप वॉकआउट देते हैं, अजय राय जो आपके हारे हुए कैंडिडेट है उन्हें फिर से उतार देते हैं, चाटुकारिता हमसे कहते हैं। दिक्कत पता है क्या हो गई सुरेंद्र जी? सुरेंद्र जी दिक्कत पता है क्या हो गई है?
मुझे मुझे मुझ मुझे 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 पांच
जब जब बोलने के लिए
अच्छा,
बजे से
वक्त खत्म हो
आ,
जिस तरीके से बैठा रखा है आप
जाता है या बोलने के लिए शब्द
मुझे मुझे लगता है
लोगों ने, तरीके से
खत्म हो जाते हैं तो इस
कि सुरेंद्र जी से
आप लोग एक चाटुकारिता कर रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ
तरह की बातें आप रखते हैं सामने।
सुरेंद्र जी,
रहा है कि मैं क्या बोलूं यहां पर, क्या नहीं बोलूं। अब आप अपना प्रश्न कीजिए,
आपसे यही कह रहे हैं प्रियंका।
अच्छा सुरेंद्र राजपूत जी, सुरेंद्र राजपूत जी, मैं अजय कुमार मैं अजय कुमार आपसे पूछता हूं, आप न्यूज मैं सुरेंद्र राजपूत जी, मैं अजय कुमार आपसे पूछता हूं, आप न्यूज नेशन पर चाटुकारिता का आरोप लगा रहे हैं?
अब आप अपना प्रश्न कीजिए। जी अजय जी, मुझे मुझे सिर्फ आप ही से उम्मीद थी, सिर्फ आपसे उम्मीद थी, लेकिन जी
सुरेंद्र राजपूत जी, जरा अपने शब्दों पर एक बार फिर से ध्यान दीजिए और मुझे मुझे इस बात का जवाब दीजिए।
निश्चित तौर पर लगा रहा हूं अजय कुमार जी, आज मुझे दुख है इस बात का, आज मुझे दुख है इस बात का कि मैं आधे घंटे से बैठा हुआ हूं, पांच बजे से बैठा हुआ हूं यहां पर, और कोई आदमी फ्रेम लेने के लिए तैयार नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, सिर्फ आपसे उम्मीद की बात नहीं है, मैं आपसे बड़े स्पष्ट शब्दों में कहता हूं, न्यूज नेशन चैनल पर चाटुकारिता का आरोप लगाकर आप खुद अपने अपने आप पर क्या सवाल खड़े कर रहे हैं?
मैं भी आपसे बड़े स्पष्ट शब्दों में कह रहा हूं, निश्चित तौर पर
चलिए, ये तकनीकी दिक्कत हो सकती है, लेकिन तकनीकी दिक्कत, मैं क्षमा चाहता हूं, तकनीकी दिक्कत को तकनीकी दिक्कत को आप चाटुकारिता और किसी चैनल की निष्पक्षता पर सवाल नहीं कर सकते।
मैं अपने आप पर नहीं, मैं आप पर सवाल खड़ा कर रहा हूं, आपके इस सम्मानित चैनल पर सवाल खड़ा कर रहा हूं कि यह सम्मानित चैनल जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं, यह तकनीकी दिक्कत है आपकी।
आप चाहे जितना सवाल खड़े कर लीजिए। सुरेंद्र राजपूत जी, बड़े अदब के साथ बड़े अदब के साथ मैं आपको यह कहना चाहता हूं, इस बात को आपको समझना पड़ेगा।
पांच बजे से मैं बैठा हुआ हूं सर, आप कह दीजिए टेक्निकल दिक्कत है, और पूरी तरीके से आप मुझे सुना रहे हैं, और आप, मैं भी अदब के साथ आपसे कह रहा हूं अजय कुमार जी, आप इतने सम्मानित पत्रकारों में से हैं,
कोई टेक्निकल फॉल्ट होने का मतलब यह नहीं होता है कि कोई चैनल चाटुकार हो गया। और अगर ऐसी बात, अगर आप बैठे हैं, माफ कीजिएगा, टेक्निकल दिक्कत होती है, लेकिन इस बात को आपको समझना पड़ेगा।
लेकिन आप मुझ
देखिए सुरेंद्र राजपूत जी,
कोई टेक्निकल दिक्कत नहीं है अजय कुमार जी, कोई टेक्निकल दिक्कत नहीं है, आपने मुझे बैठा रखा है यहां पर, कोई टेक्निकल दिक्कत नहीं है, मैं आपकी आवाज सुन रहा हूं, मैं सबकी आवाज सुन रहा हूं।
सुरेंद्र राजपूत जी, अगर आपको बोलने का मौका नहीं मिला, चलिए, अगर आपको लगता है, आपको लगता है, चलिए सुरेंद्र राजपूत जी, अगर आप अगर आपको इतना ही, मैं क्षमा चाहता हूं सुरेंद्र राजपूत जी, अगर आपको इतनी बड़ी आपत्ति थी तो आप उठकर जा सकते थे।
मुझे मुझे आज की डेट में मुझे क्षमा के साथ कहना पड़ रहा है।
मैं क्षमा, मैं आपसे बड़े अदब से कह रहा हूं, किसी भी चैनल पर इस तरह का आरोप लगाने से पहले आपको दस बार सोचना चाहिए। बहरहाल मुद्दे पर वापस लौटते हैं, मुद्दे पर वापस लौटते हैं। सुरेंद्र राजपूत जी, आइए जरा ये बताइए कि आज जब ये रैली यहां पर हो रही है, ऐसी ही रैली वायनाड में भी देखने को मिली थी। जिस तरह से रोड शो आज यहां दिखाई दे रहा है, वैसा ही रोड शो वायनाड में भी था। हम आपसे ये जानना चाहते हैं, वायनाड और वाराणसी में क्या फर्क आज आपको दिखाई दे रहा है?
देखिए, इवेंट मैनेजमेंट हो रहा है Uttar pradesh में, बनारस में, वायनाड से, और इसका कोई मुकाबला नहीं है। वायनाड में जनता थी, यहां प्रायोजित जनता है। जिस तरीके से इवेंट मैनेजमेंट किया जा रहा है, जिस तरीके से ये बातें की जा रही हैं, बेहतर होता कि आज की डेट में बनारस की गलियों में यह बताया जाता कि दो हज़ार चौदह में जो आपने एक विजन डॉक्यूमेंट दिया है वो अजय कुमार जी को विजन डॉक्यूमेंट दिया जाता और अजय कुमार जी जैसा सम्मानित पत्रकार ये पूछता कि इस विजन डॉक्यूमेंट में कितने काम पूरे हुए, इस विजन डॉक्यूमेंट में क्या पूरा हुआ जुलाहों के लिए वो काम, इस विजन डॉक्यूमेंट में पूरा हुआ कि वो जो आपने गांव लिए थे, इस विजन डॉक्यूमेंट में पूरा हुआ कि जो बनारस के आपने मंदिर सैकड़ों की संख्या में तोड़ डाले, इस विजन डॉक्यूमेंट में क्या पूरा हुआ वो पांच सौ बेडेड हॉस्पिटल आज की डेट में अभी भी ढाई सौ बेड चल रहे हैं, जिसके कि पांच सौ बेड हम बना करके चले गए।
तो चलिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से वाराणसी में नामांकन भरेंगे। आते हैं राजपूत जी आपके पास, अभी आपको दिखाते हैं जो प्रस्तावक हैं उनमें पंडित छन्नूलाल क्या कह रहे हैं, इन पांच सालों में कितना परिवर्तन हुआ है।
पाँच साल पहले जब मोदी जी आए बनारस तो प्रस्तावक में सबसे पहला नाम आपका था और आपको लेकर गए, आपको कुर्सी भी दी बैठने के लिए, आपसे बातचीत भी हुई। पाँच साल बीत गया, कुछ परिवर्तन हुआ बनारस में?
अरे पाँच साल में बनारस में बहुत परिवर्तन हुआ है, समझने की बात है। पचास साल पहले हम देखे थे जो, वो बनारस अब नहीं है। अब सफाई चार बजे भोर में ही झाड़ू लग जा रहा है, सब गली साफ है, कतवार फेंका जा रहा है, सड़कें चौड़ी हो गई, सड़कें चौड़ी हुई और ट्रेन इतना सफाई ट्रेन में हो गया, स्टेशन इतना अच्छा बन गया। नहीं मड़ुआडीह स्टेशन पर गिर जाते थे लोग, अब कितना अच्छा स्टेशन बन गया। स्वचालित सीढ़ी लग गई इधर बनारस में, और स्टेशन सब इतना सफाई है। और लाइट का जब से ये है, लाइट नहीं जा रही है, और लाइट का सिस्टम जो बीन बीच में लगाए हैं तो बीच के लाइट से दोनों तरफ रोशनी रहता है, और जितना खंझाट था उसको हटवा दिए हैं। और ये लेटरिन जो बनवा दिए हैं उससे लोगों को बहुत फ़ायदा है। तो हर चीज़ देखा जाता है ना, तो काम बहुत किए हैं। गंगा जी में भी बहुत पहले सफाई हुई है पहले से।
बिल्कुल, तो छन्नूलाल मिश्रा को आप सुन रहे थे। अपने दर्शकों को बता दें, छन्नूलाल मिश्रा ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने पिछली बार पीएम मोदी के प्रस्तावकों में वो शामिल रहे हैं और वो बता रहे हैं कि जिस तरह से पिछले पांच साल में वाराणसी की तस्वीर बदली है वो किस तरह की है। और उसके बाद में इन पांच सालों के बाद में एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनारस यानी वाराणसी पहुंचे हैं और इस दौरान लोगों का किस तरह का स्नेह उन्हें मिल रहा है, लोगों में कितना उत्साह है, ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। पहुंचे वहां पर, उसके बाद में अब उनका रोड शो शुरू हुआ। काफी लंबा ये रोड शो है और इन रास्तों से होते हुए वो आगे बढ़ रहे हैं। और तस्वीर देखिए, लोगों को जहां पर जगह मिल रही है वो वहां से पहुंचकर एक फोटो जरूर क्लिक करना चाहते हैं। पीएम मोदी की एक झलक पाने के लिए बेताब नजर आ रहे हैं काशी के लोग।
जी एन के सिंह सर, मैं वही अजय जी का ही सवाल आपसे पूछना चाहता हूं कि काशी में हो रहे इस रोड शो और वायनाड के रोड शो में क्या फर्क दिखाई दे रहा है?
नहीं देखिए, एक बात है, एक कैरिस्मेटिक लीडर मोदी जी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। वायनाड का स्ट्रक्चर अगर आप देखें, वायनाड तीन राज्यों के उसमें है, नज, से नज़दीकी रखता है। वायनाड में जब वो गए हैं तो एक मैसेज देना था तीनों राज्यों में कि कांग्रेस एक पैन इंडियन पार्टी है और हम साउथ इंडिया की केयर करते हैं, इसीलिए लीडर्स जाते हैं। इंदिरा गांधी भी गई थी, सोनिया गांधी भी गई थी, और बाकी तो छोड़िए, मोदी जी भी दो जगह से लड़े थे पिछली बार। यहां का तो है, ये गलियां हैं और गलियां में बनारस का कैरेक्टर है कि इस समय पान खाने वाले हर वक्त करीब एक लाख लोग सड़क पे रहते हैं, दो लाख लोग वहां चाय पीते रहते हैं। ऐसे में एक मेगा शो हो रहा है तो मोदी जी का कैरिस्मेटिक पर्सनालिटी, इसमें कोई दो राय नहीं। फिर ये जो रोड शो की पॉलिटिक्स इलेक्शन में आई है, ये एन टी आर ने शुरू किया था नाइनटीन एटी थ्री में। इसका सबसे बड़ा फायदा होता है कि बनारस ऐसी जगह पे आप पांच लाख लोगों को एक जगह नहीं ला सकते, एक ही वहां पे वो है, आ, आ, कोई बहुत ज्यादा वहां पे इतना बड़ा कोई मैदान नहीं है जहां कि आप पांच लाख लोग ले आए। यहां पे लीडर मोबाइल होता है और प्रजा मतलब जो वोटर होता है वो स्टेशनरी होता है, लिहाजा आई कांटेक्ट काफी होता है। तो ये वेल थॉट आउट प्लान होता है और जो
तैयारी के लिहाज से कैसा देखते हैं? तैयारी के लिहाज से, क्योंकि आज यहाँ पर पूरी कैबिनेट है, कई बड़े चेहरे हैं।
जबरदस्त होता है।
वायनाड में अगर देखें तो राहुल गांधी थे और राहुल गांधी के साथ प्रियंका गांधी के बेटे थे।
नहीं, आपका चीफ मिनिस्टर ही बैठा है राहुल गांधी के साथ, बिल्कुल राहुल गांधी के साथ वहां चीफ मिनिस्टर नहीं था, राहुल गांधी का पैराफरनेलिया नहीं था। तो आप समझ सकते हैं कि वहां पे राहुल गांधी के लिए जो रोड शो हुआ था उसमें ऑन लुकर्स थे, उसमें उत्सुकता वक्ष लोग आए थे जो स्वतः आए थे।
जी
यहां पे ये तमाश, एक तमाशबीन भी है जो बड़ा वर्ग है, एक, एक, एक दोनों तरफ खड़ा है और वो अच्छा लगता है उसको। बनारस का ये कल्चर रहा है। फिर मोदी जी की अपनी पर्सनालिटी, छोटी गलियों से जब वो गुजरेंगे तो आई कांटेक्ट का नंबर ज्यादा हो जाएगा, वोटर खड़ा है, आपका जो पब्लिक है वो खड़ी है और यहाँ पे लीडर मूव कर रहा है। और ये जो प्रैक्टिस है रैली निकालने की, रोड शो निकालने की, ये बेहद कारगर प्रैक्टिस होती है, खास करके उनके लिए जो कि दबंग सोसा, जो सोसाइटी है उनको रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे आज आप देखें, कोई भी एक मोटरसाइकिल वाला या गरीब आदमी अगर अपने को चाहे कि किसी के डिलीवरी होनी है तो सड़क क्रॉस करना चाहे तो आज पॉसिबल नहीं है, तो ये दिक्कत है। लेकिन पॉलिटिक्स में ये वेल थॉट आउट प्लान होता है और मोदी जी इसके एक्सपर्ट हैं।
आप
तो जब वो मूव कर रहे हैं तो आई कांटेक्ट होगा। और सबसे बड़ी बात है, आज आप तीन बजे से
जी,
बिल्कुल
ये शो दिखा रहे हैं, हिंदुस्तान के सारा मीडिया दिखा रहा है, तो सात घंटे का फुटेज मोदी जी का लगातार चल रहा है, क्योंकि विजुअल्स चेंज हो रहा है, हर मोमेंट पे विजुअल चेंज हो रहा है।
और उसकी तैयारी है। अमित शाह पिछले तीन दिन से आप बताइए।
मोदी जी चार बार झुक।
अजय जी, जी अजय जी,
जी, मैं मैं एक सवाल सिंह साहब के साथ और साथ साथ राजपूत जी के लिए भी एक सवाल रखना चाहता हूं। सिंह साहब, पहले आप जरा ये बताइए कि आज वाराणसी में जो बदलाव दिखाई दे रहा है, जब मैं खुद अपने दो हज़ार चौदह के तजर्बे को आज दो हज़ार उन्नीस में मिलाता हूं, तो एक ऐसा शहर जो कि अपनी रफ्तार से चलता है, वहां पर बदलाव धीरे धीरे ही सही लेकिन सूक्ष्म तरीके से दिखाई देता है। कांग्रेस के हमारे जो अभी प्रतिनिधि मौजूद हैं राजपूत जी, वो कहते हैं कि विजन डॉक्यूमेंट को लेकर कहीं कुछ है नहीं। क्या ये वास्तविकता आपको कभी दिखी? इसके बाद मैं राजपूत जी से भी सवाल लेता हूं।
आ, मैं अभी दो महीने पहले बी एच यू में एक लेक्चर देने गया था, तो एयरपोर्ट से सीधा वहां आया और राजपूत जी को मेरे ख्याल से अपने पर्पस के लिए कभी कभी नारा बहुत शांत है, बहुत पढ़ते लिखते हैं, थोड़ा सा उनको अवॉइड करना चाहिए डायरेक्ट इस तरह के कमेंट करना।
जी
मुझे लगता है कि इसको अवॉइड करेंगे तो पार्टी का भी भला होगा और उनके अपने व्यक्तित्व के लिए भी अच्छा है। मुझे बहुत अच्छा नहीं लगा, हालांकि हमारे बहुत अच्छे मित्र हैं। आ, जो ये कह रहे हैं, देखिए एक बात है, बनारस में एयरपोर्ट से आप आइए तो ये बात बिल्कुल सही है कि काफी अच्छा वो रोड बना है। ये भी सही है कि बनारस में कुछ चीजें बहुत अच्छी हुई हैं। आ, अगर आप डिसॉल्व ऑक्सीजन देखेंगे तो बनारस में गंगा साफ हुई है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। जो छन्नू लाल मिश्रा जी कह रहे हैं उन इलाकों में वाकई बदलाव हुआ है, लेकिन मेरा ड्राइवर चूंकि जल्दी थी तो जब वो दूसरे रास्ते से लाया, वही गलियां, वही खड्डे, वही सड़कें हैं, लिहाजा ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हुआ।
जी
तो आपने एक सेंटेंस कहा था, भले ही धीरे धीरे, मुमकिन है कि पांच साल में उतना जो वादा किया था वो बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन बनारस में कुछ चीजें बदली हैं। हाँ, जितना वादा था उतना नहीं बदला है, ये भी बिल्कुल साफ है।
जी बिल्कुल। अब इसी तर्ज पर सुरेंद्र राजपूत जी, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं, दो हज़ार चौदह का अमेठी, दो हज़ार उन्नीस का अमेठी, या यूं कहें कि मैं दो हज़ार चार के अमेठी और दो हज़ार उन्नीस की अमेठी की तुलना अगर आज आपसे करवाना चाहूं, सांसद वही है, क्षेत्र वही है, लेकिन जरा आप बताइए कितनी तब्दीली आ गई अमेठी में? एक सांसद के तौर पर राहुल गांधी ने अमेठी में क्या कायाकल्प किया है, जरा बता दीजिए।
अजय भाई, पहले तो मैंने कुछ हीटेड आर्गूमेंट किए, मैं उसके लिए खेद भी व्यक्त करता हूं, क्षमा भी चाहता हूं। एन के सिंह जी भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, मेरा ये पक्ष नहीं था, लेकिन आप लोगों ने चूंकि पैंतीस मिनट से खाली बैठा रखा था फ्रेम में, इसलिए थोड़ा आउटबर्स्ट हो गया, तो उसके लिए मेरा खेद है और मेरे को क्षमा भी है। एन के सिंह भाई साहब से भी मैं क्षमा मांगता हूं, इतने सीनियर बैठे हुए थे और मैंने इस तरीके से कहा, लेकिन चूंकि बैठा हुआ था इस वजह से वो आउटबर्स्ट था। I am really very sorry for that. एक बात। दूसरी बात, अब मैं आपसे बताऊं कि आज का रोड शो बनारस के लिए हो रहा है, तो आप इसी बनारस में आप चेहरा जरूर देख सकते हैं कि चेहरे पे बहुत अच्छा फेशियल कर दिया गया है, लेकिन अगर आप चेहरे को खरोंच के देखेंगे तो हाँ जी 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 निश्चित जी जी निश्चित तौर पर वो जब आप खरोंच देखेंगे तो वहां पर आपको कहीं ना कहीं खून नहीं निकलेगा, डिस्टेम्पर निकलेगा।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम आपका बहुत सम्मान करते हैं और हमेशा करते हैं
इस बनारस को आपने आउट फेशियल बहुत वैसा कर दिया है। आपको याद होगा भी सर सुंदरलाल हॉस्पिटल में नौ बच्चों की डेथ हो गई थी। आपको याद होगा कि बनारस में पुल जिस तरीके से गिरा, सैकड़ों लोगों की डेथ हो गई थी।
जी।
आपको यह भी याद होगा कि जब जिस तरीके से आधे अधूरे एस टी पी प्लांट को चलाने के लिए तीन हमारे सफाई कर्मचारियों की मृत्यु हो गई थी, जिसको कहीं किसी ने बिल्कुल रिपोर्ट नहीं किया। आप अगर इस चीज के देखेंगे ना कि भीड़ के भीड़ से हटकर देखा जब इस दुनिया के मेले को, तो सारी चहल पहल के पीछे जानलेवा वीराना था।
सुरेंद्र जी, मैं बिल्कुल मानता हूं आप जो कह रहे हो उसमें से कई बातें बिल्कुल सही हैं, सत्य हैं, सत्य है आप जो कह रहे हैं।
तो नरेंद्र मोदी जी चूंकि अपने इवेंट के लिए जाने जाते हैं, अपने जुमलों के लिए जाने जाते हैं, और
देखिए पांच साल में सुरेंद्र जी, सुरेंद्र जी, मुनि सुरेंद्र जी, मैं क्षमा चाहता हूं, लेकिन हम सब राजनीति के इस क्षेत्र को बड़े अच्छे से बहुत समय से देख रहे हैं। पांच साल में इस हिंदुस्तान में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो वाराणसी की शक्ल सूरत ऐसी चकाचौंध कर दे कि क्योटो बन जाए। ये तो हम सब जानते हैं संभव नहीं है, लेकिन हाँ एक कोशिश हो रही है और इस कोशिश को सराहना चाहिए। लेकिन मेरा सवाल आपसे अमेठी को लेकर था। अमेठी की शक्ल तो बदली जा सकती थी। आज दो हज़ार उन्नीस में आप जानते हैं अमेठी में ठहरने के लिए दो होटल के अलावा तीसरा होटल नहीं है। आज वहां पर अगर आप रात में साढ़े नौ बजे के बाद खाना खाना चाहें, आपको रात में खाना नहीं मिलता है। आज अगर वहां पर बिजली गुल हो जाए तो पूरा शहर अंधकार में डूब जाता है। एक सांसद जो दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक वहां पर प्रतिनिधित्व कर रहा हो, अपने क्षेत्र का विकास अगर नहीं करा पा रहा तो जिम्मेदारी किसकी है साहब?
निश्चित तौर पर आपकी सारी बातों से सहमत हूं और मुझे अच्छा लग रहा है कि कम से कम आपने बनारस को अमेठी से एक पांच हजार साल पुराने एक शहर को एक एक नए शहर से, जो कि अभी एक दस बारह साल पहले जिला मुख्यालय हुआ, उससे आपने बराबरी करने की कोशिश तो की।
यही राहुल गांधी जी की सबसे बड़ी जीत है। और मैं आपको बताऊं, बनारस आज से जागृत नहीं है, बनारस ऐतिहासिक रूप से जागृत है, बनारस ऐतिहासिक रूप से समृद्ध है। बनारस की जो बातें आप कर रहे हैं, जितना बनारस में आप होटल्स की बात कर रहे हैं, रहने की बात कर रहे हैं, बिजली की बात कर रहे हैं, पैराफिलेलिया की बात कर रहे हैं, उससे अमेठी की अगर आप तुलना करते हैं तो मैं ये राहुल गांधी जी की जीत मानूंगा।
जी
और इसमें अपने आप में
जी बिल्कुल, और वो तस्वीरें तमाम आ रही हैं सामने, लगातार हम अपने दर्शकों को दिखा दें, हमारे सहयोगी लगातार बने हुए हैं धीरेन्द्र पुंडीर अस्सी घाट से हमारे साथ में। धीरेन्द्र, काफिला बढ़ता हुआ आगे नजर आ रहा है और ये कहा जा सकता है कि भले ही अमेठी की अगर तुलना बनारस से की जा रही है, ये एक चर्चा का विषय है, लेकिन ये जो तस्वीरें हैं ये अपने आप में बहुत कुछ कहती हैं।
देखिए, मैं बहुत देर से सुन रहा था इन तमाम चीज़ों को, खासतौर से सुरेंद्र राजपूत जी को भी, कि बदला क्या, क्योंकि हम लोग दो हज़ार चौदह से शायद यहाँ बनारस में कई बार आए होंगे और दो हज़ार चौदह से अमेठी में दो हज़ार चार से ही कई बार गए होंगे। उन दोनों शहरों की वाकई कोई तुलना नहीं हो सकती है, क्योंकि जिस तरह से बनारस बसा हुआ है वो पहले से गलियों का हज़ारों साल की संस्कृति को समेटे है। लेकिन जिस सबसे ताकतवर समय को राहुल गांधी जी ने देखा, दस सालों का लगातार पंद्रह सालों का अनुभव, उसमें वो कुछ बेहतर होना चाहिए था, वो उतना भी नहीं अगर उसकी बातचीत करें। क्योंकि एज ए रिपोर्टर की तरह अगर आंखें देखें, ये जो जुनून है, ये जो भीड़ है, ये वोट है, ये लोगों का प्यार है, लोगों का समर्पण है। अगर वो काम नहीं हुए, जैसे ऐसे गाँव में कल रात हम लोग थे जिस गांव में हम लोगों ने अट्ठारह किलोमीटर का सफ़र उस का बाइक से किया है, और बाइक से जाने के बावजूद उस गांव के लोगों ने कहा कि नहीं, उनका विधायक अच्छा काम कर रहा है।
जी
तो अगर जनता वहां जिता रही है तो उसका कनेक्शन कनेक्ट जनता के साथ है।
जी बिल्कुल जी
अगर आपको यहाँ इतना सब कुछ नहीं हुआ, बनारस में अगर नहीं हुआ होता तो ये भीड़ जो उनसे संतुष्ट नहीं होती, और इस वक्त ये भीड़ जो सड़क पर निकल कर आई है, जो वोट में तेईस तारीख को शायद ज्यादा बात होगी।
ठीक है धीरेन्द्र, हाँ जी बिल्कुल, आपके पास वापस लौट के आते हैं धीरेन्द्र, आपके पास वापस लौट कर आएंगे, लेकिन वाराणसी के अस्सी घाट इलाके में केसरिया साड़ी पहनकर महिलाओं ने पीएम का अनोखा स्वागत किया है। जायजा लिया संवाददाता सुशांत मुखर्जी ने।
पीएम मोदी के रोड शो में नारी शक्ति का उत्साह भी देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में ये अस्सी का इलाका है और अस्सी इलाके में ही रानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली भी है और इसीलिए नारी शक्ति का एक उदाहरण यहाँ पर खासतौर पर जो महिलाएं हैं वो पेश कर रही हैं। उत्साह देखिए कितना ज्यादा है, हर एक के हाथ में झंडा है बीजेपी का और प्रधानमंत्री के लिए वो आभार प्रकट कर रही हैं। हम बात करते हैं इन महिलाओं से, कितना उत्साह है इनके अंदर। ये बताइए कितना उत्साह है, किस तरीके से स्वागत कर रही हैं?
बहुत उत्साह है, बहुत है। हम बस चाहते हैं कि मोदी जी जीत जाएं, फिर से फिर से प्रधानमंत्री वही बने।
वीडियो जर्नलिस्ट विपिन के साथ Sushant Mukherjee, news station Varanasi.
Samajwadi party से अब्दुल हाफिज साहब हमारे साथ हैं। अब्दुल हाफिज साहब, ये तस्वीरें देखकर ऐसा लग रहा है कि राहुल गांधी या फिर पार्टी, कांग्रेस पार्टी के बड़े नेताओं ने अगर तय किया है कि अजय राय को यहां से उतारना है तो वो ठीक ही डिसीजन होगा कांग्रेस के लिए।
चलिए नवीन कुमार हमारे साथ हैं। नवीन कुमार जी, पहले ऐसा लग रहा था कि ऐसा अगर यहां से प्रियंका गांधी चुनाव लड़ती है तो चुनौती आप लोगों की बढ़ सकती है। क्या अब आप लोगों को चुनौती कम लग रही है? आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि अजय राय उतना मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि अगर पिछली बार की बात हम करें और आ, हम अरविंद केजरीवाल को इस बार नहीं रखें तो फिर वोट कहां जाएगा? कांग्रेस के पाले में क्या वो वोट नहीं जाएगा? फिर जो ये भीड़ देख दिख रही है, क्या ये भीड़ आपके पाले में आ जाएगी?
विद्यानाथ जी, आपने विद्या विद्यानाथ जी, मैं एक बात कहना चाहता हूं। मैं कांग्रेस की तरह किसी चैनल पर आरोप नहीं लगा सकता जैसे कि कांग्रेस ने लगाया। और आप बीस मिनट बैठे, पच्चीस मिनट बैठे, देश की जनता, लाखों लोग इस हुजूम में, हाँ अच्छी बात है, मांगनी भी चाहिए थी, लाखों लोग इस समय इस आ, इस रोड शो में हैं और सारे लोग देख रहे हैं इस रोड शो में।
उसके लिए माफी भी मांग ली उन्होंने।
इससे ज्यादा और विजुअल किसी चैनल, देश की पूरी जनता, पूरा विश्व देख रहा है आज इस, इस रोड शो को। और दूसरी बात, अजय जी पूछ रहे थे उस समय कि भाई इस रोड में और वायनाड के रोड शो में क्या अंतर है। इस रोड में आप देखेंगे तो आपको भारत का चरित्र नजर आता है, चित्रण नजर आता है, भारत का तिरंगा भी नजर आता है, भाजपा का तिरंगा भी नजर आता है, हर रंग नजर आता है इसके अंदर, और भगवा भी नजर आता है, हरा भी नजर आता है। लेकिन वायनाड के जुलूस में केवल हरा हरा रंग, और वो भी एक ये दिखाने के लिए कि एक वर्ग के अलावा दूसरा कोई नहीं था, वो वायनाड जिसको केरल लगातार कहता है कि इसको इस्लामिक स्टेट बनाना चाहिए।
तो हरा रंग तो तिर, हरा रंग तो तिरंगे में भी है ना नवीन जी, हरा रंग तो तिरंगे में भी है।
दूसरी बात दूसरी बात बिल्कुल है, मैं तो कह रहा हूं केवल हरा, केवल हरा रंग में, केवल वो हरा रंग।
ठीक है, अजय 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 कुमार जी हमारे वरिष्ठ सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं, कुछ अपडेट है उनके पास, उनके पास चलते हैं। अजय जी।
नवीन जी, जाहिर सी बात है, मेरा कहने का तात्पर्य वो नहीं था जो आप अभी कह रहे हैं। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो दोनों में दो अलग तस्वीरें थीं। वहां पर दक्षिण भारत की तस्वीर थी और यहाँ उत्तर भारत की तस्वीर है। और बनारस का जिक्र हम वायनाड के साथ उस तरह से नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, मेरा सिर्फ संदर्भ ये था कि आज अगर आप बनारस की इस रोड शो को देखें वायनाड के रोड शो के मुकाबले, तो दिखता है कि भारतीय जनता पार्टी एक बहुत ही well structured, well oiled party है, जो जानती है कि उसको किस समय क्या करना चाहिए। कांग्रेस इस तरह से अपने रोड शो को कभी भव्य नहीं बना पाती, जो कि उसकी बहुत बड़ी कमी है और बहुत बड़ी कमजोरी भी है। कांग्रेस अगर चाहे तो उसे भी उतना भव्य बना सकती है, लेकिन शायद नहीं कर पाती। ये कांग्रेस की कमजोरी है और शायद कांग्रेस इसे मानती नहीं है।
जी जी अजय जी, नवीन
क्या कहेंगे नवीन जी?
लेकिन लेकिन
जी जी सर, मैं एक सेकंड आपके पास आ रहा हूं, आप अपनी बात पूरी कीजिए, लेकिन उससे पहले एक बार अपने दर्शकों को जरा बता देते हैं, तस्वीर बता, दिखा देते हैं। ये देखिए तस्वीर आप देख रहे हैं, ये मोदी का मेगा शो है वाराणसी में और ये तस्वीर आपको वाराणसी से सीधे लाइव हम दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री इस वक्त रोड शो कर रहे हैं, हाथ हिलाकर लोगों का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं और आप देखिए घरों की छत पर, बालकनी में लोग खड़े होकर प्रधानमंत्री को देखने की कोशिश कर रहे हैं और प्रधानमंत्री भी इन लोगों को हाथ हिलाकर अभिवादन उनका स्वीकार कर रहे हैं।
सबसे खास बात यह कि जो लोग इन बालकनी में खड़े हैं, तो ये जो आप शोर सुन रहे हैं ये बनारस की इन गलियों का ही शोर है, जहां जहां से पीएम मोदी का काफिला गुजर रहा है। मोदी मोदी के नारे लगाए जा रहे हैं। और आप ये पूरी तस्वीर देखिए, पुष्प वर्षा की गई, गुलाब की पंखुड़ियों से पूरी उनकी गाड़ी सज चुकी है। लोग जहां जहां पर मौजूद हैं, जो वहां की पतली पतली गलियां हैं, लोग छज्जे पर गलियों में मौजूद हैं। आपको बता दें अब उनका काफिला अस्सी घाट पहुंच चुका है और जिस रास्ते से होते हुए गुजरा, लोगों को जहां जगह मिली लोग वहां पर मौजूद, वहां पर खड़े होकर स्वागत कर रहे हैं।
और ये देखिए नैना, अलग अलग रंग भी हम देख रहे हैं यहाँ पर। आपको अलग अलग तरीके से जैसे जैसे अगले पड़ाव पर प्रधानमंत्री का काफिला पहुंच रहा है, हर अगले पड़ाव के लिए एक नए तरीके से आयोजन किया गया है, अलग तरीके से आयोजन किया गया है। हमने आपसे कुछ देर पहले की तस्वीर देखी थी जब कुछ महिलाएं एक विशेष वेशभूषा में इंतजार कर रही थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए। हमने सड़क के किनारे की अभी तस्वीर देखी, वो अलग अंदाज था। तो इसमें तमाम तरह के रंग आपको खासतौर से बनारस के रंग देखने को मिलेंगे और बनारस का ये रंग पूरे विश्व भर में बहुत फेमस है। लोग दुनिया भर से आते हैं बनारस घूमने के लिए और बनारस का प्रतिनिधित्व अगर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं तो फिर अगर वो सड़क पर उतरे हुए हैं तो उनको देखने के लिए लोगों की भीड़ किस कदर सड़क पर उतर सकती है, आ सकती है, उसकी हम तस्वीर देख रहे हैं। और अजय जी, हम देख रहे हैं कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने क्षेत्र में पहुंचे हुए हैं, लगातार कई दौरे कर चुके हैं जब से वो सांसद बने हैं, और जब भी हम देखते हैं कोई रोड शो होता है तो इसी तरीके से लोगों की भीड़ नजर आती है। एक मैकेनिज्म की जिसकी बात आप लोग कर रहे थे, क्या ये कला है? और ये कला अब बीजेपी को समझ में आ गई है और इसमें माहिर है बीजेपी।
देखिए, अगर हम इस पूरे तस्वीरों को जो आप अभी देख रहे हैं उनको जरा बारीकी से देखने की कोशिश कीजिए तो आज के इस रोड शो में भारतीय जनता पार्टी में अनेक भारत को एक भारत में दिखाने की कोशिश की है। इस पूरे चार साढ़े चार किलोमीटर की यात्रा के दौरान भारत के विभिन्न क्षेत्रों से लोग आए हैं जो भारतीय संस्कृति की अलग छाप को अलग अलग जगहों पर प्रस्तुत कर रहे हैं। कहीं आप पंजाब का भांगड़ा देख रहे हैं तो कहीं आप कथक देख रहे हैं, कहीं पोचमपल्ली है, कहीं तवासा के अलग तरह के नृत्य हैं। उसके साथ साथ लोगों की पोशाक बदली हुई है। अनेक भारत में एक भारत और उसके लिए वाराणसी, ये अपने आप में हिंदुत्व का एक बड़ा प्रतिनिधित्व करता हुआ एक चेहरा है जिसे आज सामने रखने की भारतीय जनता पार्टी कोशिश कर रही है।
जरा वो भी अपने दर्शकों को एक बार बता देते हैं।
हमें इस बात को समझना होगा कि आज
अजय जी, मैं वापस आपके पास आता हूं कि देखिए हर हाथ में मोबाइल है, एन के सिंह साहब हर हाथ में मोबाइल है और स्वागत करने का जो अलग तरीका, अलग अंदाज बीजेपी ने यहां एक आयोजन के तहत पूरा पूरी तैयारी की है वो भी नजर आ रहा है। और जिस मैकेनिज्म की बात की जा रही है, क्या उसमें बीजेपी माहिर हो गई है, वो कला बीजेपी अब सीख चुकी है?
बड़ा अच्छा सवाल है ये विद्या आपका। आ, सबसे बड़ी बात है कि पॉलिटिकल साइंस में ये एक सब्जेक्ट के रूप में लेना चाहिए कि किस तरह मास मोबिलाइजेशन मोदी जी उसके एक्सपर्ट है। और ये सारी चीजें आप अभी जो तस्वीर दिखा रहे हैं इसमें एक आप देखिए वो खड़े हैं, एक दलित लीडर है, उसके बगल में एक मुस्लिम लीडर है और एक ब्राह्मण लीडर है।
जी
ये तीनों पीछे दिखाई दे रहे हैं लगातार, वो हाथ जोड़ते हुए चले। देखिए पीछे जो मोदी जी के जो वो है रथ है, उस पे वो तीन बैठे हैं।
जी
रिप्रेजेंटेटिव नेचर ये भी दिखा रहे हैं। तो मैं
जी राजेश जी से भी उनकी राय ले लेते हैं छोटा सा। राजेश जी, क्या आपको लग रहा है कि यह भी तैयारी पार्टी करती है कि भैया अगर फ्रेम में नजर आ रहे हैं, चेहरे नजर आ रहे हैं, नेता नजर आ रहे हैं, तो वो कहां कहां से कैसे होने चाहिए, वो समीकरण भी देखकर क्या रोड शो किया जाता है?
देखिए, आमतौर पर हर पार्टी अपने रोड शो में इस तरह की तैयारी तो नहीं करती, लेकिन जितना हम नरेंद्र मोदी जी को समझ पाए हैं, हमने देखा है कि जब भी उनका कोई महत्वाकांक्षी कार्यक्रम होता है जिसमें उनका अपनी अपनी दिलचस्पी होती है, उसमें वो निश्चित रूप से एक एक चीज़ पर बड़ी बारीक नज़र रखते हैं। तो जो मैनेजमेंट जो हम स्क्रीन पर देख रहे हैं इस वक्त, ये भारतीय जनता पार्टी तो आज से उन्नीस सौ अस्सी से बनी हुई है, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में ये शो तो नहीं क्यों दिख रहा है? और केवल नरेंद्र मोदी के बरेली के सांसद और गाजियाबाद के सांसद के में रोड शो में नहीं दिखेगा ये ये केवल बनारस में दिख रहा है, क्योंकि वहाँ का भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार भारत का प्रधानमंत्री भी है।
ठीक,
तो इसलिए नरेंद्र मोदी की अपनी दिलचस्पी है इस तरह के जो मेगा शो हैं उनको ऑर्गेनाइज करने में और उनको मैनेज करने
शायद यही वजह भी है कि हमने कई रोड शो देखे।
आप जरा सोचिए, सात घंटे से आप लगातार दिखा रहे हैं।
जी
आपने वायनाड में राहुल गांधी का भी हुआ था, क्योंकि ये जो विजुअल इंपैक्ट है जो जनता पे पड़ता है वो राहुल गांधी लैक करते हैं।
ये पीएम इंपैक्ट भी है क्या एन के सिंह साहब?
और पीएम इंपैक्ट जाहिर है, नरेंद्र मोदी impact,
में। पीएम इंपैक्ट ही है, सिर्फ
जी बिल्कुल। धीरेन्द्र हैं हमारे
पीएम impact, ये सारी चीजें
और सिर्फ पीएम
साथ, है ना,
हैं।
इंपैक्ट है।
धीरेन्द्र हमारे साथ हैं। मुझे लगता है
जी, और ये अस्सी घाट पर मौजूद है धीरेन्द्र। धीरेन्द्र अस्सी घाट पर पहुंच चुके हैं पीएम मोदी, उनका काफिला वहां पर पहुंच चुका है और हम देख रहे हैं यहाँ पर एक अलग तस्वीर नजर आती है, सांस्कृतिक रंग नजर आते हैं और उसके जरिए स्वागत किया जा रहा है पीएम मोदी का।
देखिए, पीएम मोदी का हर एक पल पर जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जा रहे हैं, इंच इंच आगे बढ़ रहे हैं, तो लोग उसी तरह पूरे उत्साह के साथ, क्योंकि ये वेल ऑर्केस्ट्रेटेड बहुत अच्छे से मैनेज किया हुआ शो है। जहां भी आप देख रहे हैं भीड़ है और भीड़ को इस तरह मैनेज किया गया है कि ताकि वो भीड़ सब तरफ पूरा जो जो भी पूरा इस समय जमावड़ा है, जो पूरी की तरह कार्यकर्ताओं की भीड़ है, उत्साही भीड़ है, तो उस उत्साह को किस तरह से दिखाया जाए ये भी है, ये पूरा आपको दिख रहा है हर जगह एक अलग तरीके से, ताकि एक लंबा दृश्य बोर नहीं करे। इसीलिए आप देखेंगे अलग अलग चीज़ें अलग अलग तरीके से हर जगह आप देखेंगे, कहीं आपको झांकी देखने को मिलेगी, कहीं आपको दूसरे तरीके से वो रोड शो का स्वागत करते हुए मिलेगी।